बहुत से छात्रों के अनुरोध पर मैं कहानी परिंदे का वाचन यहाँ प्रस्तुत कर रही हूँ। यह एक लंबी कहानी है, इसे कुछ पार्ट्स में डिवाइड करके यहाँ प्रस्तुत किया जा रहा है और पूरी कहानी आप पढ़िए, साथ ही साथ अपने नोट्स भी बनाते जाइए। कहानी पूरी पढ़ लेंगे, उसके बाद हम इसके विभिन्न पहलुओं पर चर्चा करेंगे। कहानी का उद्देश्य, कहानी के शीर्षक की सार्थकता, भाषा, संवाद, पात्र और पात्रों का चरित्र चित्रण, इन सब पर हम कहानी पढ़ने के बाद चर्चा करेंगे और साथ ही साथ कुछ अति लघु उत्तरीय प्रश्न भी हम उस वीडियो में हल करेंगे। आइए सुनते हैं कहानी परिंदे और इस कहानी को निर्मल वर्मा जी ने लिखा है और इसका वाचन मैं अल्पना वर्मा कर रही हूँ। स्क्रीन पर आप टेक्स्ट भी देख सकते हैं और मेरे साथ साथ इसे पढ़ सकते हैं। अंधेरे गलियारे में चलते हुए लतिका, लतिका जो इस कहानी की नायिका है, लतिका ठिठक गई, रुक गई। दीवार का सहारा लेकर उसने लैंप की बत्ती बढ़ा दी और जिस समय लिखी जा रही होगी उस समय हॉस्टल में बत्ती नहीं होगी, लैंप था उसके हाथ में, लालटेन थी उसके हाथ में। सीढ़ियों पर उसकी छाया एक बेडौल कटी फटी आकृति खींचने लगी। सात नंबर कमरे में लड़कियों की बातचीत और हंसी ठहाकों का स्वर अभी तक आ रहा था। लतिका ने दरवाजा खटखटाया। शोर अचानक बंद हो गया। कौन है? कमरे से आवाज आई। लतिका चुप खड़ी रही। कमरे में कुछ देर तक खुसर फुसर होती रही। फिर दरवाजे के चिटकनी के खुलने का स्वर आया। लतिका कमरे की देहरी से कुछ आगे बढ़ी। लैंप की झपकते लौ में लड़कियों के चेहरे सिनेमा के पर्दे पर ठहरे हुए क्लोजअप की भांति उभरने लगे। कमरे में अंधेरा क्यों कर रखा है? लतिका के स्वर में हल्की सी झिड़की का आभास था। लैंप में तेल खत्म हो गया था मैडम। यह सुधा का कमरा था, इसलिए उत्तर उसे ही देना पड़ा। तो यह बात सुबह सुधा ने कही। हॉस्टल में शायद वह सबसे अधिक लोकप्रिय थी। कौन? सुधा। क्योंकि सदा छुट्टी के समय या रात के बाद आसपास के कमरों में रहने वाली लड़कियों का जमघट उसी के कमरे में लग जाता था। देर तक गपशप हंसी मजाक चलता रहता। तेल के लिए करीमुद्दीन से क्यों नहीं कहा? यह लतिका लड़कियों से पूछती है। लड़कियां जवाब देती हैं, कितनी बार कहा मैडम, लेकिन उसे याद रहे तब तो। कमरे में हंसी की फुहार एक कोने से दूसरे कोने तक फैल गई। लतिका के कमरे में आने से अनुशासन की जो घुटन गिराई थी वह अचानक बह गई। करीमुद्दीन हॉस्टल का नौकर था। उसके आलस और काम में टाल मटोल करने के किस्से हॉस्टल की लड़कियों में पीढ़ी दर पीढ़ी चले आते थे। लतिका को हठात कुछ याद आया। अंधेरे में लैंप घुमाते हुए चारों ओर निगाहें दौड़ाईं। कमरे में चारों ओर घेरा बनाकर वे बैठी थीं, पास पास एक दूसरे से सटकर। सबके चेहरे परिचित थे, किंतु लैंप के पीले मध्यम प्रकाश में मानो सब कुछ बदल गया था, या वह उन्हें पहली बार देख रही थी। जूली, तुम इस ब्लॉक में क्या कर रही हो? लतिका ने एक लड़की से पूछा जो खिड़की के पास पलंग के सिरहाने बैठी थी। उसने चुपचाप आंखें नीची कर ली और लैंप का प्रकाश चारों ओर से सिमटकर अब केवल उसके चेहरे पर गिर रहा था। नाइट रजिस्टर पर दस्तखत कर दिए? उसने पूछा। लतिका ने पूछा, नाइट रजिस्टर पर दस्तखत कर दिए? वह बोली, हाँ मैडम। फिर लतिका का स्वर और खड़ा हुआ आया। जूली सकुचा कर खिड़की से बाहर देखने लगी। जब से लतिका इस स्कूल में आई है, उसने अनुभव किया है कि हॉस्टल के इस नियम का पालन डांट फटकार के बावजूद भी नहीं होता है। मैडम, कल से छुट्टियां शुरू हो जाएंगी, इसलिए हम सबने मिलकर। सुधा पूरी बात न कहकर हेमंती की ओर देखकर मुस्कुराने लगी। हेमंती के गाने का प्रोग्राम है, आप भी कुछ देर बैठिए ना। लतिका को उलझन मालूम हुई। इस समय यहाँ आकर उसने इनके मजे को किरकिरा कर दिया। इस छोटे से हिल स्टेशन पर रहते उसे काफी समय हो गया था, और कब समय, काफी समय तो हो गया था, लेकिन कब समय पतझड़ और गर्मियों का घेरा पार करके सर्दियों की छुट्टियों की गोद में सिमट जाता था, उसे कभी याद नहीं रहता। चोरों की तरह चुपचाप वह देहरी से बाहर को चली गई। उसके चेहरे का तनाव ढीला पड़ गया था, वह मुस्कुराने लगे।
मेरे संग स्नोफॉल देखने कोई नहीं ठहरेगा, लतिका ने कहा। लड़कियां बोली, मैडम छुट्टियों में क्या आप घर नहीं जा रही हैं? सब लड़कियों की आंखें उस पर जम गईं। लतिका ने कहा, अभी कुछ पक्का नहीं है। I love the snowfall. Latika को लगा यही बात उसने पिछले साल भी कही थी और शायद पिछले से पिछले साल भी। उसे लगा मानो लड़कियां उसे संदेह की दृष्टि से देख रही हैं, मानो उन्होंने उसकी बात पर विश्वास नहीं किया। उसका सिर चकराने लगा, मानो बादलों का स्याह झुरमुट किसी अनजान कोने से उठकर उसे अपने में डुबो लेगा। वह थोड़ा सा हंसी, फिर धीरे से उसने सर को झटक दिया। जूली, तुमसे कुछ काम है। अपने ब्लॉक में जाने से पहले मुझसे मिल लेना। Well, good night. Latika ने अपने पीछे दरवाज़ा बंद कर दिया। लड़कियों का स्वर गूंजा, good night madam, good night, good night. गलियारे की सीढ़ियां न उतरकर लतिका रेलिंग के सहारे खड़ी हो गई। लैंप की बत्ती को नीचे घुमाकर कोने में रख दिया। बाहर धुंध की नीली परतें घनी हो चली थीं। लॉन पर लगे हुए चीड़ के पत्तों की सरसराहट हवा के झोंकों के संग कभी तेज कभी धीमी होकर बह आती थी। हवा में सर्दी का हल्का सा आभास पाकर लतिका के दिमाग में कल से शुरू होने वाली छुट्टियों का ध्यान भटक आया। उसने आंखें मूंद ली। उसे लगा जैसे उसकी टांगें बांस की लकड़ियों की तरह उसके शरीर से बंधी हैं, जिसकी गांठें धीरे धीरे खुलती जा रही हैं। शरीर की चकराहट अभी मिटी नहीं थी, मगर अब जैसे वह भीतर न होकर बाहर फैली हुई धुंध का एक हिस्सा बन गई थी। सीढ़ियों पर बातचीत का स्वर सुनकर लतिका जैसे सोते से जागी। शॉल को कंधे पर समेटा और लैंप उठा लिया। डॉक्टर मुखर्जी मिस्टर ह्यूबर्ट के संग एक अंग्रेजी धुन गुनगुनाते हुए ऊपर आ रहे थे। सीढ़ियों पर अंधेरा था। ह्यूबर्ट को बार बार अपनी छड़ी से रास्ता टटोलना पड़ता था। लतिका ने दो चार सीढ़ियां उतरकर लैंप को नीचे झुका दिया। Good evening doctor, good evening mister Hubert. Thank you miss Latika. Hubert के स्वर में कृतज्ञता का भाव था। उन्होंने कहा, थैंक यू. सीढ़ियां चढ़ने से उनकी सांसें तेज हो रही थी और वह दीवार से लगे हुए हाँफ रहे थे। लैंप की रोशनी में उनके चेहरे का पीलापन कुछ तांबे के रंग जैसा हो गया था।
यहाँ अकेली क्या कर रही हो मिस लतिका? ये डॉक्टर ने पूछा और डॉक्टर ने होठों के भीतर से सीटी बजाई। लतिका ने कहा, चेकिंग करके लौट रही थी, आज इस वक्त ऊपर कैसे आना हुआ मिस्टर ह्यूबर्ट? लतिका ने पूछा। ह्यूबर्ट ने मुस्कुराकर अपनी छड़ी डॉक्टर के कंधों से छुआ दी। इनसे पूछो, यही मुझे जबरदस्ती घसीट लाए हैं। मिस लतिका, हम आपको एक निमंत्रण देने आ रहे थे। आज रात मेरे कमरे में एक छोटा सा कंसर्ट होगा जिसमें मिस्टर ह्यूबर्ट शोपा शोम्पा मिस्टर ह्यूबर्ट शोम्पा और चाइकोवस्की के कंपोजिशंस बजाएंगे। फिर क्रीम कॉफ़ी पी जाएगी और उसके बाद समय रहा तो पिछले साल हमने जो गुनाह किए हैं उन्हें हम सब मिलकर कन्फेस करेंगे। डॉक्टर मुखर्जी के चेहरे पर भारी मुस्कान खिल गई। लतिका ने कहा, डॉक्टर मुझे माफ़ करें, मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है। डॉक्टर ने धीरे से लतिका के कंधों को पकड़कर अपने कमरे की तरफ मोड़ दिया और कहा, चलिए यह ठीक रहा, फिर तो आप वैसे भी मेरे पास आती। डॉक्टर मुखर्जी का कमरा ब्लॉक के दूसरे सिरे पर छत से चढ़ा जुड़ा हुआ था। वह आधे बर्मी थे और उसके चिन्ह उनकी थोड़ी दबी हुई नाक और छोटी छोटी चंचल आंखों से स्पष्ट थे। बर्मा पर जापानियों का आक्रमण होने के बाद वह इस छोटे से पहाड़ी शहर में आ बसे थे। प्राइवेट प्रैक्टिस के अलावा वह कॉन्वेंट स्कूल में हाइजीन फिजियोलॉजी भी पढ़ाया करते थे और इसलिए उनको स्कूल के एक हॉस्टल में स्कूल के ही हॉस्टल में एक कमरा रहने के लिए दे दिया गया था। कुछ लोग कहते थे कि बर्मा से आते हुए रास्ते में उनकी पत्नी की मृत्यु हो गई थी, लेकिन इस संबंध में निश्चित रूप से कुछ कहा नहीं जा सकता क्योंकि डॉक्टर स्वयं कभी भी अपनी पत्नी के बारे में कोई बात नहीं किया करते थे। बातों के दौरान डॉक्टर अक्सर कहा करते हैं, मरने से पहले एक दफ़ा यानी एक बार बर्मा ज़रूर जाऊंगा। तो ये किसने कथन कहा है? डॉक्टर मुखर्जी ने। और तब एक क्षण के लिए उनकी आंखों में नमी सी छा जाती थी। लतिका चाहने पर भी उनसे कुछ पूछ नहीं पाती थी। उसे लगता था कि डॉक्टर नहीं चाहते कि कोई उनके पास्ट के बारे में यानी अतीत के संबंध में उनसे कुछ भी पूछे या सहानुभूति दिखाए। दूसरे ही क्षण अपनी गंभीरता को दूर ठेलते हुए वह हंस पड़ते, एक सूखी बुझी हुई सी हंसी। होम सिनेक्स होम सिकनेस यानी घर के बारे में जो हम बहुत याद करते हैं, तो वह फीलिंग होम सिकनेस ही एक ऐसी बीमारी है जिसका इलाज किसी डॉक्टर के पास नहीं है। छत पर मेज कुर्सियां डाल दी गईं और भीतर कमरे में परकोलेटर में कॉफ़ी का पानी चढ़ा दिया गया।
सुना है अगले दो तीन वर्षों में यहाँ पर बिजली का इंतजाम हो जाएगा, डॉक्टर ने स्पिरिट लैम्प जलाते हुए कहा। यह बात पिछले दस सालों से सुनती आ रही हूँ। अंग्रेज़ों ने सुनते यह बात पिछले दस सालों से सुनने में आ रही है। अंग्रेज़ों ने भी कोई लंबी चौड़ी स्कीम बनाई थी, पता नहीं क्या हुआ। ह्यूबर्ट ने यह बात कही। वह आराम कुर्सी से आराम कुर्सी पर लेटा हुआ बाहर लॉन की तरफ देख रहा था। लतिका कमरे से दो मोमबत्तियां ले आई, मेज के दोनों सिरों पर टिकाकर उन्हें जला दिया और छत का अंधेरा मोमबत्ती की फीकी रोशनी के इर्द गिर्द सिमटने लगा। एक घनी नीरवता चारों ओर घिरने लगी। हवा में चीड़ के वृक्षों की साए साए दूर तक फैली पहाड़ियों और घाटियों में सीटियों की सी गूंज सी छोड़ती जा रही थी। इस बार शायद बर्फ जल्दी गिरेगी। अभी से हवा में एक सर्द खुश्की महसूस होने लगी है। डॉक्टर का सिगार अंधेरे में लाल बिंदी सा चमक रहा था। यह बात डॉक्टर मुखर्जी ने कही। पता नहीं मिस वुड को स्पेशल सर्विस का गोरखधंधा क्यों पसंद आता है। छुट्टियों में घर जाने से पहले क्या जरूरी था कि लड़कियां फादर एलमंड का सरमन सुने? ह्यूबर्ट ने कहा। फादर डॉक्टर को फादर एलमंड एक आंख नहीं सुहाते थे, यानी उन्हें फादर एलमंड बिल्कुल पसंद नहीं थे। लतिका कुर्सी पर आके झुककर प्यालों में कॉफी उड़ेलने लगी। हर साल स्कूल बंद होने के दिन यही दो प्रोग्राम होते हैं, एक चैपल में स्पेशल सर्विस का, जो चर्च होता है, छोटा सा चर्च वहाँ हॉस्टल में होगा, वहाँ पर चैपल में स्पेशल सर्विस यानी जो प्रेयर होती है उसका उसका और उसके बाद दिन में पिकनिक का। लतिका को पहला साल याद आया जब डॉक्टर के संग पिकनिक के बाद वह क्लब गई थी। डॉक्टर बार में बैठे थे और बार रूम कुमायूं रेजिमेंट के अफसरों से भरा हुआ था। कुछ देर तक बिलियर्ड का खेल देखने के बाद जब वह वापस बार की ओर जा रहे थे तब उसने दाईं ओर क्लब की लाइब्रेरी में देखा, मगर उसी समय डॉक्टर मुखर्जी पीछे से आ गए थे। आ, मिस लतिका, यह मेजर मेजर गिरीश नेगी हैं। बिलियर्ड रूम से आते हुए हंसी ठहाकों के बीच वह नाम दब सा गया था। कौन सा नाम? मेजर गिरीश नेगी। वह किसी किताब के बीच में उंगली रखकर लाइब्रेरी की खिड़की से बाहर देख रहा था। हेलो डॉक्टर, वह पीछे मुड़ा। कौन? मेजर गिरीश नेगी। तब उस क्षण उस क्षण ना जाने क्यों लतिका का हाथ कांप गया। कॉफी की कुछ गर्म बूंदें उसकी साड़ी पर छलक आईं। अंधेरे में किसी ने नहीं देखा कि लतिका के चेहरे पर एक उनींदा रीतापन घिर आया है।
हवा के झोंके से मोमबत्तियों की लौ फड़कने लगी और छत से भी ऊंची काठ गोदाम जाने वाली सड़क पर यूपी रोडवेज की, यूपी रोडवेज, ये उस समय की बात है जब ये नैनीताल की बात हो रही होगी, क्योंकि काठ गोदाम वहीं है उत्तराखंड में। अब ये क्षेत्र आता है और पहले के समय यह उत्तराखंड बनने से पहले यह पूरा क्षेत्र, ये हिल स्टेशन उत्तर प्रदेश के अंदर आता था, इसलिए यहाँ रूपी यूपी रोडवेज की बस के बारे में बात कही है। यूपी रोडवेज की आखिरी बस डाक लेकर जा रही थी। बस की हेडलाइट से आसपास फैली हुई झाड़ियों की छायाएं घर की दीवार पर सरकती हुई गायब होने लगीं। मिस लतिका, आप इस साल भी छुट्टियों में यहीं रहेंगी? डॉक्टर ने पूछा। डॉक्टर का सवाल हवा में टंगा रहा। उसी क्षण पियानो पर शोम्पा का नॉक्टर्न ह्यूबर्ट की उंगलियों के नीचे फिसलता हुआ धीरे धीरे छत के अंधेरे में घुलने लगा। जो ह्यूबर्ट हैं वे आ, कोई धुन बजा रहे थे पियानो पर। मानो जल पर कोमल स्वप्निल उर्मियां, उर्मी लहरें, भंवरों का जो लहरें उठती गिरती और जो भंवरे बन रही थीं, उनका झिलमिलाता जाल बुनती हुई दूर दूर किनारों तक फैलती जा रही हों। लतिका को लगा जैसे कहीं बहुत दूर बर्फ की चोटियों से परिंदों के झुंड नीचे अनजान देश की ओर उड़े जा रहे हैं। इन दिनों अक्सर उसने अपने कमरे की खिड़की से उन्हें देखा है। किन्हें? परिंदों को। धागे में बंधे चमकीले लट्टुओं की तरह वे एक लंबी टेढ़ी मेढ़ी कतार में उड़े जाते हैं। पहाड़ों की सुनसान नीरवता से परे उन विचित्र शहरों की ओर जहां शायद वह कभी नहीं जाएगी। कौन नहीं जाएगी? लतिका। लतिका नहीं जाएगी। लतिका आम चेयर पर ऊँघने लगी। डॉक्टर मुखर्जी का सिगार अंधेरे में चुपचाप चल रहा था। डॉक्टर को आश्चर्य हुआ कि लतिका ना जाने क्या सोच रही है और लतिका सोच रही थी क्या वह बूढ़ी होती जा रही है। उसके सामने स्कूल की प्रिंसिपल मिस वुड का चेहरा घूम गया। पोपला मुंह, आंखों के नीचे झूलती हुई मांस की थैलियां, जरा जरा सी बात पर चिढ़ जाना, कर्कश आवाज में चीखना, सब उसे ओल्ड मेड कहते थे। कुछ वर्षों बाद वह भी हूबहू वैसे ही बन जाएगी। लतिका के समूचे शरीर में झुरझुरी सी दौड़ गई, मानो अनजाने में उसने किसी गलीज यानी निकृष्ट वस्तु को छू लिया, किसी तुच्छ वस्तु को छू लिया। उसे याद आया कुछ महीने पहले अचानक उसे ह्यूबर्ट का प्रेम पत्र मिला था।
भावुक याचना से भरा हुआ पत्र, जिसमें उसने न जाने क्या कुछ लिखा था जो कभी उसकी समझ में नहीं आया। उसे ह्यूबर्ट की इस बचकाना हरकत पर हंसी आई थी, किंतु भीतर ही भीतर प्रसन्नता भी हुई थी कि उसकी उम्र अभी बीती नहीं है, अब भी वह दूसरों को अपनी ओर आकर्षित कर सकती है। ह्यूबर्ट का पत्र पढ़कर उसे गुस्सा नहीं आया, आई थी केवल ममता। वह चाहती तो उसकी गलतफहमी दूर करने में देर न लगती, किंतु कोई शक्ति उसे रोके रहती थी। उसके कारण अपने पर विश्वास रहता था, अपने सुख का भ्रम मानो ह्यूबर्ट की गलतफहमी से जुड़ा हो। ह्यूबर्ट ही क्यों, वह क्या किसी को चाह सकेगी? उस अनुभूति के संग जो अब नहीं रही, जो छाया सी उस पर मंडराती रहती है, न स्वयं मिटती है न उसे मुक्ति दे पाती है। उसे लगा जैसे बादलों का झुरमुट फिर उसके मस्तिष्क पर धीरे धीरे छाने लगा है। उसकी टांगें फिर निर्जीव शिथिल सी हो गई हैं। वह झटके से उठ खड़ी हुई। डॉक्टर, माफ करना, मुझे बहुत थकान सी लग रही है। और बिना वाक्य पूरा किए वह कौन लतिका वहां से चली गई। कुछ देर तक टेरेस, टेरेस यानी छत पर जहां वे बैठे हुए थे, वहां निस्तब्धता छाई रही। मोमबत्तियां बुझने लगी थी। डॉक्टर मुखर्जी ने सिगार का नया कश लिया और कहा, सब लड़कियां एक जैसी होती हैं, बेवकूफ और सेंटिमेंटल। सेंटिमेंटल मीन्स भावुक। ह्यूबर्ट की उंगलियों का दबाव पियानो पर ढीला पड़ता गया। अंतिम सुरों की झिझकी सी गूंज कुछ क्षणों तक हवा में तिरती रही। ह्यूबर्ट ने कहा, डॉक्टर, आपको मालूम है मिस लतिका का व्यवहार पिछले कुछ अरसे से अजीब सा लगता है। ह्यूबर्ट के स्वर में लापरवाही का भाव था। वह नहीं चाहता था कि डॉक्टर को लतिका के प्रति उसकी भावनाओं का आभास मात्र भी मिल सके। यानी ह्यूबर्ट लतिका को चाहता था, यह बात वह डॉक्टर को पता नहीं लगने देना चाहता था। जिस कोमल अनुभूति को वह इतने समय से संजोता आया है, डॉक्टर उसे हंसी के एक ठहाके में उपहासास्पद बना देता, बना देगा, यह सोचकर उसने इस बात का आभास डॉक्टर को नहीं होने दिया था। क्या तुम नियति में विश्वास करते हो ह्यूबर्ट? डॉक्टर ने पूछा। ह्यूबर्ट एक दम रोके यानी सांस रोके प्रतीक्षा करता रहा। वह जानता था कि कोई भी बात कहने से पहले डॉक्टर को फिलोसोफाइज करने की आदत है, यानी वे अपना दर्शन झाड़ने लगते। डॉक्टर टेरेस के जंगले से, यानी जो टेरेस का जो जंगला होगा जहाँ झरोखा जैसा कुछ होगा, वहां से सटकर खड़ा हो गया। फीकी सी चांदनी में चीड़ के पेड़ों की छायाएं लॉन पर गिर रही थीं। कभी कभी कोई जुगनू अंधेरे में हरा प्रकाश छिड़कता हवा में गायब हो जाता। मैं कभी कभी सोचता हूँ इन, इंसान जिंदा किस लिए रहता है? क्या उसे कोई और बेहतर काम करने को नहीं मिला? हजारों मील अपने मुल्क से दूर मैं यहाँ पड़ा हूँ, यहाँ मुझे कौन जानता है, और शायद यहीं मर भी जाऊंगा। डॉक्टर मुखर्जी कह रहे हैं। ह्यूबर्ट, क्या तुमने कभी महसूस किया है कि एक अजनबी की हैसियत से पराई जमीन पर मर जाना काफी खौफनाक बात है? ह्यूबर्ट आश्चर्य से डॉक्टर को देखने लगा। उसने पहली बार डॉक्टर मुखर्जी के इस पहलू को देखा था। अपने संबंध में भी अक्सर चुप ही रहा करते थे। कोई पीछे नहीं है, यह बात मुझ में एक अजीब किस्म की बेफिक्री पैदा कर देती है। लेकिन कुछ लोगों की मौत अंत तक पहेली बनी रहती है। शायद वे जिंदगी से बहुत उम्मीद लगाते थे। उसे ये ट्रेजिक भी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि आखिरी दम यानी आखिरी सांस तक उन्हें मरने का एहसास नहीं होता। डॉक्टर मुखर्जी ये बातें कह रहे हैं तो ह्यूबर्ट परेशान होकर पूछता है, डॉक्टर आप किसका जिक्र कर रहे हैं? डॉक्टर कुछ देर तक चुपचाप सिगार पीता रहा, फिर मुड़कर वह मोमबत्तियों की बुझती हुई लौ को देखने लगा। डॉक्टर मुखर्जी बोलते हैं, बता रहे हैं ह्यूबर्ट को, कहते हैं, तुम्हें मालूम है किसी समय लतिका बिलानागा क्लब जाया करती थी। क्लब में भी वह हर रोज जाया करती थी। गिरीश नेगी, उसका परिचय किसका? लतिका का परिचय वहीं हुआ। कश्मीर जाने से एक रात पहले उसने मुझे सब कुछ बता दिया था। मैं अब तक लतिका से उस मुलाकात के बारे में कुछ नहीं कह सका हूँ, किंतु उस रात कौन जानता था कि वह वापस नहीं लौटेगा। और अब अब क्या फर्क पड़ता है? लेट द डेड डाई. कुछ कहना ही जा रहा था उतने में फिर वह बात अधूरी छोड़कर सूखी सर्द हंसी हंसने लगता है डॉक्टर, और उस सूखी सर्द हंसी में जैसे खोखली सी शून्यता भरी थी। ह्यूबर्ट पूछता है, कौन गिरीश नेगी? कुमायूं रेजिमेंट का कैप्टन था। पहले यहाँ मेजर बताया गया है और अब यहाँ कैप्टन लिखा है। डॉक्टर, क्या लतिका? ह्यूबर्ट से आगे कुछ नहीं कहा गया। उसे याद आया वह पत्र जो उसने लतिका को भेजा था। कितना अर्थहीन और उपहासपद, जैसे एक एक शब्द उसके दिल को कचोट रहा था। उसने धीरे से पियानो पर सिर टिका लिया। लतिका ने उसे क्यों नहीं बताया? क्या वह इसके योग्य भी नहीं था? लतिका, वह तो बच्ची है, पागल, मरने वाले के संग खुद थोड़ी मारा जाता है। कुछ देर चुप रहकर डॉक्टर ने अपने प्रश्न को फिर दोहराया, लेकिन ह्यूबर्ट, क्या तुम नियति पर विश्वास करते हो?
हवा के हल्के झोंके से मोमबत्तियां एक बार फिर प्रज्वलित होकर बुझ गईं। टेरेस पर ह्यूबर्ट और डॉक्टर अंधेरे में एक दूसरे का चेहरा नहीं देख पा रहे थे, फिर भी वे एक दूसरे की ओर देख रहे थे। कॉन्वेंट स्कूल में कुछ देर मैदानों में बहते पहाड़ी नाले का स्वर आ रहा था। अब बहुत दूर कुमायूं रेजिमेंट सेंटर का बिगुल सुनाई दिया तो ह्यूबर्ट हड़बड़ा कर खड़ा हो गया। आ, अच्छा चलता हूँ doctor, good night. Good night Hubert, मुझे माफ़ कर देना, मैं सिगार खत्म करके ही उठूंगा, डॉक्टर मुखर्जी ने कहा। सुबह बदली छाई थी। लतिका के खिड़की खोलते ही धुंध का गुब्बारा सा भीतर घुसाया, जैसे रात भर दीवार के सहारे सर्दी में ठिठुरता हुआ वह भीतर आने की प्रतीक्षा कर रहा हो। क्या धुंध का गुबार। स्कूल से ऊपर चैपल की चैपल जाने वाली सड़क बादलों में छिप गई थी। केवल चैपल का क्रॉस, जो क्रॉस होता है क्योंकि प्रेयर प्रार्थना स्थल है ये, धुंध के पर्दे पर एक दूसरे को काटती हुई पेंसिल की रेखाओं सा दिखाई दे जाता था। लतिका ने खिड़की से आंखें हटाई तो देखा कि करीमुद्दीन चाय की ट्रे लिए खड़ा है। करीमुद्दीन मिलिट्री में अर्दली रह चुका है, इसलिए ट्रे मेज पर रखकर अटेंशन की मुद्रा में खड़ा हो गया। लतिका झटके से उठी और सुबह से आलस करके कितनी बार जाग कर वह सो चुकी थी सो चुकी है। अपनी खिसियाहट मिटाने के लिए लतिका ने कहा, बड़ी सर्दी है आज, बिस्तर छोड़ने को जी नहीं चाहता। करीमुद्दीन अपने हाथों को बगलों में डाले हुए खड़ा था और कहने लगा, अजी मेम साहब अभी क्या सर्दी आई है, बड़े दिनों में देखना कैसे दांत किटकिटाते हैं। बड़े दिन जो दिसंबर का समय है उन दिनों को इन्होंने कहा है, क्योंकि बड़ा दिन क्रिसमस होता है और क्रिसमस के आसपास वाले जो दिन है बड़े दिन। अपने करीमुद्दीन अपने हाथों को बगलों में डाले हुए इस तरह सिकुड़ गया जैसे उन दिनों की कल्पना मात्र से ही उससे सर्दी लगनी शुरू हो गई है। गंजे सिर पर दोनों तरफ के उसके बाल खिजाब यानी डाई लगाने से कत्थई रंग के भूरे हो गए थे। बात चाहे किसी विषय की रही हो, वह हमेशा खींच तान कर उसे ऐसे क्षेत्र में घसीट लाता था जहां वह बेझिझक अपने विचारों को प्रकट कर सके। एक दफा तो यहाँ लगातार इतनी बर्फ गिरी थी, एक दफा में से एक बार तो यहाँ इतनी बर्फ गिरी थी लगातार कि भुवाली से लेकर डाक बंगले तक सारी सड़कें जाम हो गई थी। इतनी बर्फ थी मेम साहब कि पेड़ों की टहनियां तक सिकुड़ कर तनों से लिपट गई थी, बिल्कुल ऐसे। और करीमुद्दीन नीचे झुककर मुर्गा सा बन गया। लतिका ने पूछा, कब की बात है? करीमुद्दीन कहता है, अब यह तो जोड़ हिसाब करके ही पता चलेगा मेम साहब, और इतना ही याद है कि उस वक्त अंग्रेज बहादुर यहीं थे। कैंटोनमेंट की इमारत पर झंडा नहीं लगा था, यानी कैंटोनमेंट की इमारत पर झंडा नहीं लगा था। अंग्रेज़ों का राज था, उस समय की ये बात बता रहा है। बड़े जबर थे, यानी शक्तिशाली थे ये अंग्रेज़। दो घंटे में ही सारी सड़कें साफ करवा दी थी। उन दिनों एक सीटी बजाते ही पचास घोड़े वाले जमा हो जाते थे। तो अब सारे शेड खाली पड़े हैं, जहाँ शेड कहाँ, जहाँ घोड़े रखा करते थे अंग्रेज़। वे लोग अपनी खिदमत करवाना भी जानते थे। अब तो सब उजाड़ हो गया है। करीमुद्दीन उदास भाव से बाहर देखने लगा। आज यह पहली बार नहीं है जब लतिका करीमुद्दीन से उन दिनों की बातें सुन रही है जब अंग्रेज बहादुर ने इस स्थान को स्वर्ग बना रखा था। आप छुट्टियों में इस साल भी यहीं रहेंगी मेम साहब? करीमुद्दीन ने पूछा। लतिका लतिका कहती है, दिखता तो यही है करीमुद्दीन, तुम्हें फिर तंग होना पड़ेगा। करीमुद्दीन कहता है, क्या कहती है मैम साहब, आपके रहने से तो हमारा भी मन लग जाता है, वरना छुट्टियों में तो यहाँ कुत्ते लौटते हैं, यानी कुत्ते लेटा करते हैं यहाँ पे। लतिका कहती है, तुम ज़रा मिस्त्री से कह देना कि इस कमरे की छत की मरम्मत कर जाए, पिछले साल बर्फ़ का पानी दरारों से टपकता रहता था। लतिका को याद आया कि पिछली सर्दियों में जब कभी बर्फ़ गिरती थी तो उसे पानी से बचने के लिए रात भर कमरे के कोने में सिमट कर सोना पड़ता था। करीमुद्दीन चाय की ट्रे उठाता हुआ बोला, ह्यूबर्ट साहब तो शायद कल ही चले जाएं। कल रात उनकी तबीयत फिर खराब हो गई। आधी रात के वक्त मुझे जगाने आए थे। कहते थे छाती में तकलीफ है, उन्हें यह मौसम नहीं रास आता, तब उनको सूट नहीं करता यह मौसम। कह रहे थे लड़कियों की बस में वह भी कल ही चले जाएंगे। करीमुद्दीन दरवाज़ा बंद करके चला गया। लतिका की इच्छा हुई कि वह ह्यूबर्ट के कमरे में जाकर उनकी तबीयत का हाल चाल पूछे, किंतु फिर न जाने क्यों स्लीपर पैरों में टंगे रहे, यानी जो पैरों में चप्पल पहनी हुई थी, स्लीपर्स वे पहने हुए थे, और खिड़की के बाहर बादलों को उड़ता हुआ देखती रही। ह्यूबर्ट का चेहरा जब उसे देखकर सहमा सा दयनीय हो जाता है, तब लगता है वह अपनी मूक निरीह याचना में उसे कोस रहा है। न वह उसकी गलतफहमी को दूर करने का प्रयत्न कर पाती है और न उसे अपनी विवशता न उसे अपनी विवशता की सफाई देने का साहस ही होता है। उसे लगता है कि इस जाले से बाहर निकलने के लिए वह धागे के जिस सिरे को पकड़ती है वह खुद एक गांठ बनकर रह जाता है।